हाई दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब उम्मिद करते हूं कि आप सब अच्छे होंगे तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप कुछ खेल्थ टिप्स आपके साथ सेयर कर रहे हैं तो वीडियो को लाश्ट तक देखिए या वीडियो देखने के बाद आपको बहुत ही फायदा ही फायदा होगा तो चलिए हम वीडियो की सुर्वयात कहत लेते हैं पहला टिप्स है कि हाथ के कोहनी के पास बहुत सारे लोगों को काला पन रहता है इस काले पन को दूर करने के लिए या टिप्स आप अपना सकते हैं तो या टिप्स अपनाने के लिए आपको चा कोहनी पर जहां पर उसके काले पन को दूर करने के लिए आलू को काट लेना है और उसके बाद कोहनी पर लगागा है थोड़ी देर रगण लेना है और उसके बाद धोल लेना है इससे कोहनी पर जो काले पन होगा हो दूर होगा अगली टिप्स है डायविटेज से बचे अगली टिप्स है अस्थमा, अस्थमा से छुटकारा पाने के लिए पीपल के फल को सुखा कर पीश लें, इसे दूद में डाल कर पीने से अस्थमा की प्राबलम दूर होगी, अगली टिप्स है भूनी हुई लैसुन की दो कली खाली पेट खाने से मसल से मजबूत होते हैं, लैसुन को खाने से पेट भी आपका साफ रहेगा और सारे मसल से बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाने में मदद करेगा, अगली टिप्स है गैस से छुटकारा पाने के लिए, यदि आपके पेट में गैस बनी है, तो उस समय आपको बराबर मात्रा में सहाद और दालचीनी पाउडर मिला कर खाएं, फिर एक गिलास पानी पी लें, जल्द ही राहत मिलेगी, अगली टिप्स है, सफेद बाल हो जाएंगे, काले, जैसे कि यदि आपके बाल सफेद हैं, तो वो काले हो जाएंगे, इस प्रियोग को आप प्रियोग करेंगे, तो आपके बाल सब काले हो जाएंगे, हफते में दो बार चाय के पानी से बाल दोएं यानि कि जब आप चाय बनाते हैं तो चाय को छान कर हम फेक देते हैं उसी चाय को आपको लेना है और उसके बाद पानी में उबाल लेना है पानी हलका सा ठंडा हो जाए उसके बाद उसे छान लें और हपते में दो बार उसी पानी से आप भाल दोएंगे तो आपके बार काले और घने शाफ्ट बने रहेंगे तो इस टिप्स को जरूर अपना हैं तो यह रही कुछ टिप्स तो आज के वीडियो में बस इतना ही कमेंट फाक्स में जरूर बताएं कि आप कुछा टिप्स कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सस्क्राइब कर बेल आइक और ट्रेस करें जिससे आगे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे धन्यवाद दोस्तों मि मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए और टेक केर बाबाए